Hey everyone, welcome back to Shom's IAS. मैं हूँ Shivangi Sharma and here I'm with chapter 5th of class 6th econ- uh, history which we were doing. So chapter 5 is kingdoms, kings and the and early republic. So यहाँ पे हम अ, जो भी किंगडम्स थे, किंग्स थे और जो भी अर्ली रिपब्लिक था उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। उससे पहले हम पढ़ लेते हैं यहाँ पे शंकरन के बारे में, ठीक है। तो शंकरन उठते हैं तो वो देखते हैं उनके ग्रैंड पेरेंट्स तैयार हो रहे हैं, मतलब पूरे तैयार हो चुके हैं वोट देने के लिए, और वो चाहते हैं कि वो सबसे पहले हो जो पोलिंग बूथ पे पहुँचे। तो शंकराचार्य जो शंकरन है वो चाहते थे जानना कि वो इतने एक्साइटेड क्यों हैं। तो उनके फादर एक्सप्लेन करते हैं कि आज वो अपने रूलर्स को खुद चूज़ कर सकते हैं, मतलब ठीक है। So how some man became rulers, ma'am man rural, rulers कैसे बन जाते थे, राज करने वाले कैसे बन जाते थे। आज के टाइम पे तो आप वोट देते हो, बट ये वोट तो क-, आज से पचास साल पहले ही शुरू हुआ था, ठीक है। उससे पहले लोग कैसे वोट किया करते थे, कैसे राजा बना करते थे, ठीक है। अगर आपसे हम पूछे कि आज से पचास साल या सौ साल पहले कैसे, अ, रूलर्स बनते थे तो आप बता दोगे, ठीक है, वोटिंग या कोई और रीज़न। बट आज से करीब करीब तीन हज़ार साल पहले रूलर्स कैसे बना करते थे, उस टाइम पे जो लोग बड़े सेक्रीफाइसेस किया करते थे उन्हीं को एज अ राजा रिकॉग्नाइज कर दिया जाता था। उनमें से एक था अश्वमेध या हॉर्स सेक्रीफाइस। एक उन्हीं में से एक रिच-, रिचुअल था जिसमें एक हॉर्स को छोड़ दिया जाता था, खुला छोड़ दिया जाता था और उनके उसके पीछे राजा का एक मैन गार्ड करने के लिए रख दिया जाता था, ठीक है। हॉर्स जिस जिस किंगडम में जाता था, अ, अदर राजास के, अगर वो उनको रोक दे, उस घोड़े को रोक देते हैं, बांध देते हैं, इसका मतलब है कि वो लड़ाई करना चाहते हैं। बट अगर वो घोड़ा जा रहा है, वो उसको पास होने दे रहे हैं, तो इसका मतलब है वो एक्सेप्ट करते हैं कि जो राजा ये सेक्रीफाइस परफॉर्म कर रहा है वो उनसे ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। तो ये जो भी राजास होते हैं इनको इनवाइट किया जाता है ऐसे सेक्रीफाइसेस में, और जो कि एक ट्रेंड प्रीस्ट करवाता है, ठीक है, और who was rewarded with gifts. तो जो राजा जो कि ये, अ, ऐसे सेक्रीफाइस ऑर्गेनाइज करते थे उनको काफ़ी पावरफुल रिकॉग्नाइज कर दिया जाता था, ठीक है, और जो भी आते थे वो उनके लिए गिफ्ट लेकर आया करते थे। राजा एक सेंट्रल फिगर था इन सभी रिचुअल्स का, ठीक है। उसके लिए एक स्पेशल सीट हुआ करती थी, या तो एक तख्त हुआ करता था या, अ, टाइगर की छाल के लिए ऊपर वो बैठा करते थे। उसके अलावा जो उनके रिलेटिव्स थे, स्पेशली उनके, उनकी पत्नी और उनका बेटा, वो भी कुछ माइनर रिचुअल्स परफॉर्म करते थे, ठीक है। उसके अलावा जो और अदर राजाज होते थे वो सिर्फ स्पेक्टेटर्स होते थे और वो बैठ के इस परफॉर्मेंस को होते हुए देखते थे, ठीक है।
जो पीस, जो प्रीस्ट थे, जो ये सारे रिचुअल्स परफॉर्म करते थे, उस पर बहुत सारी चीज़ें होती थी, जैसे जो जो सैक्रेड वाटर होता है वो किंग के ऊपर स्प्रिंकल करना। उसके अलावा जो ऑर्डिनरी पीपल है, जैसे जो भी वैश्य और वैश्यास थे, वो भी गिफ्ट्स लेकर आया करते थे। उसके अलावा जिन लोगों को एज अ एज शूद्रा, जिनको शूद्रा का जिनको एज अ शूद्रा रिकॉर्ड किया जाता था, वो प्रिंस जो प्रीस्ट थे उन्होंने उन्होंने ही शूद्रास का एक ग्रुप बना दिया करता था, उनको इस रिचुअल से बाहर रखा जाता था। They were excluded from these rituals, ठीक है। जनपदास, देखो राजा जो भी ये सेक्रीफाइस परफॉर्म करता है उनको बोला जाता है राजाज ऑफ जनपदास रादर देन जन्स। उनको जन्स नहीं बट राजाज ऑफ जनपदास बोला जाता है, ठीक है। जनपदास का जो लिटरली मीनिंग होता है वो मतलब होता है वो जगह पर जहाँ पे जन अपने, जहाँ पे जनों के कदम है, जहाँ पे जन रहती है, ऐसी जगह को जनपदा बोला जाता था, ठीक है। अगर आप पेज नंबर 45 के मैप नंबर 4 में देखोगे तो आपको इंपॉर्टेंट जनपदास यहाँ देखने को मिलेंगे। हेयर देखो यहाँ पे जनपदास, महाजनपदास और सिटीज़ के बारे में कुछ डिस्कशन है, ये हम बढ़ते हैं अभी, ठीक है। तो आर्कियोलॉजिस्ट को जो जनपदास थे उनके पास काफ़ी मतलब बहुत अलग अलग तरह की सेटलमेंट्स देखने को मिलती है, जैसे दिल्ली का पुराना किला, हस्तिनापुर जो कि मेरठ के पास है, उसके अलावा अतरंज अतरंजी खेरा जो कि एटाह के पास है, the last two are in Uttar Pradesh, ठीक है। लोग हट्स में रहा करते थे, उनके पास कैटल्स हुआ करता था, अदर एनिमल्स भी हुआ करते थे, वो बहुत तरह की क्रॉप्स उगाया करते थे जैसे rice, rice, wheat, barley, pulses, sugar cane, sesame and mustard, ठीक है। उसके अलावा कुछ आ, कुछ अर्थन पॉट्स थे जिनको वो जो बेसिकली ग्रे कलर्स होते थे और कुछ लाल रंग में हुआ करते थे, ठीक है। उसके अलावा जो स्पेशल पॉटरी इन जगहों पे देखने को मिलती थी that was painted grey ware, जैसा कि नाम बोल रहा है, they were grey potted and they were grey pots and had painted design, जो कि यूजुअली सिंपल होते थे ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स में। अब हम आते हैं महाजनपदास के बारे में। आज से करीब ढाई हज़ार साल पहले जनपदास और इम्पोर्टेंट हो, कुछ जनपदा कुछ जनपदास अदर से और ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गए और उनको महाजनपदास, उनको एज अ महाजनपदास रिकॉग्नाइज करना शुरू किया, ठीक है। महाजनपदास की एक कैपिटल सिटी भी हुआ करती थी, काफ़ी फोर्टिफाइड भी थे, ठीक है। This means that huge walls of wood, bricks and stone were build around them. कभी को उनको ना मतलब एक बड़ी सी वॉल से उनकी मतलब उनको बड़ी वॉल उनके अराउंड बना दिया जाता था, ठीक है। ये बेसिकली उसके लिए था ताकि जो भी बड़ा जो अदर किंग है वो आगे अटैक ना करे हमारी कंट्री उन महाजनपदास में, ठीक है। वो प्रोटेक्शन के लिए था बेसिकली।
ये इसलिए भी बनाया जाता था जब रूलर्स दिखाना चाहते थे कि वो कितने रिच और कितने पावरफुल है, ठीक है। इसलिए वो इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, इतनी बड़ी बड़ी टॉल्स टॉल और वॉल्स बना दिया करते थे सिटीज़ के, अपने पूरी सिटीज़ के अराउंड, ठीक है। इतनी बड़ी बड़ी वॉल्स बनाने में काफ़ी प्लानिंग भी लगती थी और काफ़ी हज़ार नहीं तो लाखों में स्टोन्स और ब्रिक्स का यूज़ हो जाता था, उसमें काफ़ी सारे लेबर का भी यूज़ करना पड़ता था, ठीक है। सो यहाँ देखो कैसे आपको यहाँ पे वॉल दिख रही है, ऐसी वॉल्स बना दिया जाता था महाजनपदास में, ठीक है। और उसके अलावा जो नए राजा थे उन्होंने आर्मीज मेंटेन करना शुरू कर दिया, ठीक है। Soldiers were paid regular salary and maintain by the king throughout the year. अब आते हैं टैक्सेस पे। जो महाजनपदास के रूलर्स थे वो बहुत बड़े बड़े फोर्ट्स भी बनाते थे और बड़ी बड़ी आर्मी भी मेंटेन करके रखते थे, तो इनके लिए उनको मोर रिसोर्सेज भी ज़रूरत थी, इसके लिए वो टैक्स कलेक्ट करना उन्होंने शुरू किया, ठीक है। Instead of depending on occasional gift brought by the people, वो जो राजा थे जनपदास के, वो उन्होंने टैक्स रेगुलर टैक्स कलेक्ट करना शुरू किया। किस किस पे? Taxes on crops, taxes on craft person, herder पे taxes as animal and animal produce, tax on goods through trade, and hunters and gatherers, gatherers had to provide forest produce, produce to the raja. हम देखते हैं एग्रीकल्चर में क्या चेंज आया। एग्रीकल्चर में दो मेजर चेंज देखने को मिलते हैं। उनमें से पहला था कि प्लो शेयर, आयरन प्लो शेयर का यूज़ करना शुरू किया। एक हैवी क्लेई सोइल को मतलब और बेटर कर दिया जाता था वुडन प्लो शेयर से, ताकि और गुड प्रोड्यूस हो और ग्रेन प्रोड्यूस हो। उसके अलावा people began transplanting paddy, paddy का भी ट्रांसप्लांट करना शुरू किया। मतलब स्कैटरिंग सीड्स के जो स्कैटरिंग सीड्स से ग्राउंड पे लगाने के बजाय उन्होंने मतलब सैपलिंग्स लगाना शुरू की, ठीक है, ग्राउंड में, जिससे काफ़ी, जिससे प्रोडक्शन इंक्रीज हो गया था और प्लांट सर्वाइव कर जाते थे, ठीक है, ज़्यादा प्लांट सर्वाइव कर जाते थे। अब एक क्लोजर लुक देख लेते हैं हम मगधा का। अगर हम उसी मैप में मगधा को ढूंढे तो मगधा एक इम्पॉर्टेंट महाजनपदा है अराउंड दो सौ साल से, ठीक है। उनमें गंगा और सनफ्लावर जैसी काफ़ी रिवर्स बहती हैं, ठीक है। ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ट्रांसपोर्ट के लिए, वाटर सप्लाई के लिए और लैंड फर्टाइल के लिए नदियों की काफ़ी ज़रूरत होती थी। उसके अलावा मगधा के कुछ पार्ट है वो फॉरेस्टेड है, ठीक है, काफ़ी एनिमल्स वगैरह है वहाँ पर, ठीक है, वो उस, उस जंगल पे रहते हैं, काफ़ी लोग उनको कैप्चर करते हैं और आर्मी के लिए ट्रेन भी करते हैं। फिर फॉरेस्ट, फॉरेस्ट वुड प्रोवाइड करती है हाउसेज, हाउसेज, कार्ट्स, चैरियट्स बनाने के लिए। उसके अलावा आयरन और माइंस भी देखने को मिलती है कुछ रीजन्स में, ठीक है, जिससे और स्ट्रॉन्ग वेपन्स, टूल्स और वेपन्स बनाया जा सकता था। मगधा के दो बहुत इंपॉर्टेंट और पावरफुल रूलर्स थे। First was Bimbisara and the Aja and Ajatasattu, ठीक है।
जिन्होंने हर पॉसिबल मीन्स ले लिया जनपदास को कॉन्क्वर करने में। जो महापद्मानंदा था वो भी एक इम्पॉर्टेंट रूलर था, ठीक है। ही एक्सटेंड, उन्होंने अपना जो कंट्रोल था वो सब कॉन्टिनेंट के नॉर्थ वेस्ट पार्ट में भी बहुत फैला दिया था, ठीक है। राजगृह, जिसको आज हम राजगीर बोलते हैं, जो कि बिहार में है, वो मगधा की कैपिटल रही काफ़ी सालों तक। उसके अलावा कैपिटल पाटलिपुत्र, जिसको आज हम पटना बोलते हैं, पटना में शिफ्ट हो गई। आज, मतलब आज से करीब 2300 साल से भी पहले जो रूलर्स थे, जिनका नाम था अलेक्जेंडर, जो यूरोप के मैकेडोनिया में रहता करते थे, वो उनको पूरे वर्ल्ड को कॉन्कर करने की इच्छा आई, ठीक है। तो वो पूरे वर्ल्ड को तो नहीं कॉन्कर कर पाए, पर इजिप्ट और वेस्ट एशिया जैसे वैसे कंट्रीज़ के बाद वो इंडिया के सब कॉन्टिनेंट्स पे आए, ठीक है, ब्यास नदी के, ब्यास नदी के बैंक्स में, ठीक है। उनको और शोल्डर्स चाहिए थे, बट ईस्ट वर्ड पहुँचने के बाद उन्होंने मना कर दिया क्योंकि वो डर चुके थे, बिकॉज उन्होंने सुना था कि इंडिया के रूलर्स काफ़ी, उनके पास काफ़ी वास्ट आर्मीज है और काफ़ी फुट शोल्डर्स भी है, चैरियट्स भी है और एलिफेंट्स भी है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं वज्जी के बारे में। तो जब मगधा एक पावरफुल किंगडम था, वज्जी, वज्जी भी एक इम्पॉर्टेंट किंगडम था, उसकी कैपिटल थे वैशाली बिहार, ठीक है, जो कि, जो कि गवर्नमेंट का एक फॉर्म था जिसको आज के टाइम, जिसको गना या संगा भी बोला जाता था। गन या संगा एक नहीं हुआ करता था, जबकि बहुत सारे रूलर्स ना, बहुत सारे रूलर्स का मतलब वो था, and each one was known as राजा। बहुत सारे रूलर्स थे, हर एक को राजा बोला जाता था। ये राजा काफ़ी रिचुअल्स को, का, सारे रिचुअल्स को टुगेदर परफॉर्म करते थे, सारी असेंबलीज में भी होते थे, सारे डिसीजन होता था, सारी डिबेट भी हुआ करती थी। उसके अलावा जो वे वुमेन्स थे, दासा, दास थे और जो कमकार थे, उनको इन असेंबलीज में पार्टिसिपेट करने की इजाज़त नहीं थी, ठीक है। जो पावरफुल किंगडम के राजास थे वो, अ, संगास को कॉन्कर करने का बहुत ट्राई, बहुत ट्राई किया। Nevertheless they lasted for a long time till about आज से करीब 1500 साल पहले तक वो लोग थे, ठीक है। Then the last of the Ganas और संगास, जो सबसे लास्ट गन और संगा था, उनको गुप्ता रूलर्स ने कॉन्कोर, कॉन्कोर कर लिया था, ठीक है। So that is it for the chapter. So I hope you like it. Thank you, thank you very much.